दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में 12460 शिक्षक भर्ती में 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट डिस्कस करेंगे। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों की तरफ से पिछले तीन दिनों में लखनऊ के अंदर जो भी गतिविधि की गई उसी के दबाव में आकर के बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में 12,460 शिक्षक भर्ती के मामले को लेकर बेहतर पैरवी के लिए प्रयास और गतिविधियां तेज कर दी गई हैं। लेकिन आप सभी लोगों ने देखा है कि 12,460 शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में जो केस लगा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से केस से संबंधित जो कॉज लिस्ट जारी की गई है वो कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों में निराशाजनक भाव पैदा कर रही है और 11 मार्च की सुनवाई से कोई बड़े आदेश को लेकर के जो है संशय सभी चयनित अभ्यर्थियों के मन में व्याप्त है। तो उसके पूरी डिटेल के बारे में किस तरीके से केस लिस्टेड है, किस नंबर पे लिस्टेड है, वो सारी चीजें हमने पिछली वीडियो में आप सभी के साथ शेयर कर दी है। फिर भी आप सभी को बता दें, 12,460 शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के 11 मार्च जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई लगी हुई है, वहां पर मामले को कोर्ट नंबर 10 में सीरियल नंबर 60 पर लिस्टेड किया गया है सुनवाई के लिए। अब आप सभी को बता दें, कोर्ट नंबर 10 में कुल इकसठ केसेस ही सुनवाई के लिए रखे गए हैं, जिसमें अपना वाला मैटर जो है वो साठवें नंबर पर लिस्टेड है। अब यहां पर एक प्रश्न ये बनता है कि मामला इतने नीचे लिस्टेड हुआ है, 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में 12,460 शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के जितनी भी याचिकाएं सुनवाई के लिए लिस्टेड की गई हैं, क्या उन पर सुनवाई होगी या नहीं होगी, ये सबसे बड़ा प्रश्न बना हुआ है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, सुप्रीम कोर्ट में केसेस सुनवाई में ज्यादा समय नहीं लगता है और जिस तरीके से पिछली बार जो अर्चना राय वाला केस था जिसमें स्टेटस क्यू जारी किया गया था वो उनसठ नंबर पर लिस्टेड था और वहां पर उसकी सुनवाई हुई थी और जहां से आपने देखा था कि स्टेटस क्यू का आर्डर भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निर्गत किया गया था। तो इस बार अपना मामला 60 नंबर पर लिस्टेड है और उम्मीद है कि सर्विस मैटर में लिस्टेड है और इस मामले को सुनवाई के लिए लंच के बाद जरूर टेकअप किया जाएगा। लेकिन यहां पर एक सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि उस दिन मामला अलग था, उस दिन केवल और केवल अर्चना राय के अधिवक्ता थे और उनके पक्ष को सुनते हुए आगे के लिए स्टेटस क्यू जारी किया गया था। लेकिन 11 मार्च के लिए आप सभी को बता दें कुछ चीजें अलग हैं, उन चीजों को भी समझना होगा। तो चीजों को समझना यह है कि आप सभी को बता दें 11 मार्च को सबसे पहली जो बड़ी बात है कि उमेश चंद्र की याचिका में जितनी भी कनेक्टेड याचिका है, चाहे रवि कुमार की याचिका हो, चाहे रूप सिंह की याचिका हो, चाहे अर्चना राय की याचिका हो, सभी याचिकाओं को सुना जाना है। पहली बात तो ये हो गई। और जब सभी याचिकाओं को सुना जाएगा तो सभी पक्ष के अधिवक्ता अपना अपना पक्ष रखेंगे। और उसके बाद आप सभी को बता दें, सबसे बड़ी बात यहां पर है कि सरकार अपने काउंटर एफिडेविट के साथ जा रही है सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के लिए। तो जब सरकार का काउंटर एफिडेविट फाइल होगा तो सरकारी अधिवक्ता को भी सुना जाएगा और सरकारी अधिवक्ता को सुनने के लिए ही ये डेट डिसाइड की गई है। तो चीजें यहां पर आपको बता दें, एक लंबी बहस की जरूरत है 12,460 शिक्षक भर्ती मामले पर, क्योंकि सरकार की तरफ से जो काउंटर एफिडेविट फाइल किया जाएगा रिटर्न में, उसको अप्रूव भी करना है अपने आर्गुमेंट से सरकारी अधिवक्ता को। तो चीजें यहां पर एक लंबी बहस के लिए रखी जानी है। और मामला आप सभी को बता दें, सरकार की तरफ से अगर इसे मेंशन करा दिया गया तो आपको बता दें इस पर एक लंबी बहस होते हुए सुनवाई होगी। इसके चांसेस बिल्कुल हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी और वहां से डायरेक्शन कुछ ना कुछ जरूर निकल कर आएगा, ऐसी पूरी पूरी संभावनाएं हैं। लेकिन अब आप सभी को बता दें इसके लिए कि 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में 12,460 शिक्षक भर्ती पर सुनवाई हो और वहां से कोई डायरेक्शन मिले स्कूल आवंटन को लेकर के, तो उसके लिए सरकार को सबसे पहले केस मेंशन कराना होगा और मेंशन कराया जाएगा तभी सुनवाई का नंबर आएगा और चीजें वहां पर सार्थक होंगी। अब जो खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती मामले में अचयनित हैं या अन्य जो पार्टीज हैं जिनकी याचिकाएं 11 मार्च को सुनवाई के लिए रखी गई, सबके अधिवक्ताओं की ब्रीफिंग प्रक्रिया 1 से 2 दिनों के अंदर पूरी हो जाएगी। और सुनने में खबर आ रही है कि सरकार की तरफ से अंकित गोयल सर पिछली सुनवाई पर भी प्रेजेंट हुए थे और इस सुनवाई पर भी प्रेजेंट होंगे, लेकिन अब की बार जो है ऐश्वर्या भाटी मैम को सुनवाई के लिए हायर किया गया है और उनकी ब्रीफिंग प्रक्रिया बहुत जल्द जो है सरकार की तरफ से और बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से कंप्लीट की जाएगी। ऐश्वर्या भाटी मैम जो है वो additional solicitor general of India है और आप सभी ने देखा होगा इन्होंने बीएड वर्सेस बीटीसी मामले को लेकर के अपना पक्ष वहां पर रखती नजर आई थी। तो अगर आपको बता दें ये दोनों अधिवक्ता जो अंकित गोयल सर और ऐश्वर्या भाटी मैम 11 मार्च को बारह सौ साठ शिक्षक भर्ती सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के दौरान उतरती हैं और सरकार अपना काउंटर एफिडेविट फाइल करती है। जिस तरीके से सचिव सर ने कमिटमेंट किया है कि 10 मार्च को हम दिल्ली के लिए निकल रहे हैं और 11 मार्च सुनवाई के लिए हम काउंटर एफिडेविट फाइल करने जा रहे हैं और उसके बाद स्कूल आवंटन को लेकर के आगे की फैसले लिए जाएंगे। तो चीजें आपको बता दें जिस तरीके से आश्वस्त किया गया है अभ्यर्थियों को, अगर उस तरीके से सरकार वास्तव में सुप्रीम कोर्ट के अंदर उतरने जा रही है तो चीजें 11 मार्च को बहुत ही सकारात्मक हो जाएंगी और चीजें अभ्यर्थियों के फेवर में निकलकर सामने आएंगी। आप सभी को बता दें अगर सरकार ने बहुत ही अच्छे तरीके से मजबूत पैरवी करी तो 11 मार्च को अपोजिशन की जितनी भी याचिकाएं हैं वो डिस्पोज्ड ऑफ भी हो सकती हैं।
ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो याचिकाएं केवल और केवल आगे जारी रहेंगी। तो अब सारी चीजें सरकार के पक्ष रखने पर निर्भर करती हैं। हालांकि आप सभी को बता दें, सरकार को इस समय ये बहुत ही प्राथमिकता पर मामले को उठाना होगा और चीजें अपने फेवर में करनी होंगी, वरना स्थितियां और विपरीत होती जाएंगी। तो कुल मिलाकर के आप सभी को बता दें, 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के लिए विभाग और सरकार की तरफ से जो तैयारी की खबरें निकलकर सामने आ रही हैं, अगर उसी तरीके से सरकार ने अपने आप को सुप्रीम कोर्ट में प्रेजेंट किया और प्रयास किया स्कूल आवंटन को लेकर के डायरेक्शन लेने का, तो चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी और सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन मिल जाएगा। क्योंकि अभी तक सुप्रीम कोर्ट को वैकेंट सीट का डाटा के बारे में कोई जानकारी नहीं है और 6470 पदों को भरने के लिए सरकार और विभाग ने जो एक्सरसाइज की है उसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से काउंटर एफिडेविट मांगा है। अब अगर ऐश्वर्या मैम खड़ी होती हैं चयनितों के लिए सरकार की तरफ से, तो आपको बता दें कुछ ना कुछ अच्छा डिसीजन जरूर देखने को मिलेगा। बाकी कोर्ट है, कोर्ट में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, ये चीजें आगे निर्भर करेंगी 11 मार्च की सुनवाई और बहस पर। कुल मिलाकर के उम्मीदें कायम हैं कि 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी, नहीं होने के बहुत कम चांसेस हैं। मामला आएगा, सरकार मेंशन कराएगी, क्योंकि अब कहीं ना कहीं जिस तरीके से आप सभी लोगों ने निवेदन के रूप में एक दबाव बिल्डअप किया है सरकार और विभाग के ऊपर, सरकार के गले की फांस बनती जा रही है 12,460 शिक्षक भर्ती में नियुक्ति, नियुक्ति पत्र पाए अभ्यर्थियों का स्कूल आवंटन की प्रक्रिया, और उसे निजात पाना चाहेगी सरकार और विभाग दोनों, इसलिए सुप्रीम कोर्ट में मजबूती से जाएगी, चीजें सकारात्मक होंगी। हम सभी को 11 मार्च के लिए इंतजार करना है और 11 मार्च को एक बड़ी कार्रवाई जो हम सभी लोगों की तरफ से डिसाइड की गई उसको अंजाम देना है। अब 11 मार्च के लिए सभी चयनितों के लिए इंपॉर्टेंट संदेश अर्पित श्रीवास्तव की तरफ से प्रेषित किया गया है और इस बार अगर आप सभी लोगों ने अर्पित श्रीवास्तव का साथ नहीं दिया दोस्तों, तो कहीं ना कहीं आपको बहुत लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। फिर सुप्रीम कोर्ट में हर डेट का इंतजार करेंगे कि कुछ हो कुछ हो। तो इसलिए जो 11 मार्च के लिए आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट संदेश है उस पर जरा नजर डाल लीजिए। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं 11 मार्च के लिए चयनितों के लिए जो इंपॉर्टेंट संदेश है उसके बारे में 12,460 शिक्षक भर्ती। आप सभी को पता है कि क्या केस 11 को कोर्ट नंबर 10 में सीरियल नंबर 60 पर लगा हुआ है। अब सुनवाई के लिए सरकार को केस मेंशन करवाना होगा, उसके लिए हम सभी को मंत्री जी के पास सुबह 8 बजे तक पहुंचना होगा, जिससे वो अधिकारियों को निर्देशित कर सकें कि केस का निस्तारण होना चाहिए। इसको मेंशन कराकर कोर्ट में बहस करें, वो तभी हो सकता है जब हम सब आएंगे, बात रखेंगे। इसलिए सभी से निवेदन है कि सोमवार की सुबह 8 बजे बेसिक शिक्षा मंत्री आवास माल एवेन्यू 2 पर सभी को पहुंचना है। इस बार सबसे जरूरी समय है, इसलिए बस ट्रेन जो भी साधन से आप आ रहे हो, लखनऊ आपको सात बजे तक पहुंचना जरूरी है। ये अर्पित श्रीवास्तव की तरफ से आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट संदेश प्रेषित किया गया है। और दोस्तों वास्तव में केवल और केवल ये अर्पित श्रीवास्तव का संदेश नहीं, ये हमारा भी संदेश है और हम भी रिक्वेस्ट करेंगे कि इस बार अगर आपने अंतिम प्रयास कर लिया और जो आपने प्रेशर बना के रखा है विभाग पर, उसके लिए ये ए, आपका जो अंतिम प्रयास होगा ये मील का पत्थर साबित होगा और आपके स्कूल आवंटन की राह भी खोलेगा। उम्मीद करते हैं जो भी चीज़ें आप सभी को डिस्कस की गई वीडियो के माध्यम से समझ में आई होंगी और जो भी प्लान एग्जीक्यूट किया जाना है उसी के अकॉर्डिंग सभी लोग रणनीतिक तरीके से आगे बढ़ेंगे और बेसिक शिक्षा मंत्री जी के आवास पर आठ बजे तक हर हाल में पहुंचेंगे। वहां पर लेट लतीफी बिल्कुल भी नहीं चलने वाली है कि आज आ रहे हैं कल आ रहे हैं, एक ही दिन आना है आप सभी को, तो एक साथ आना है। ये चीजें आपको समझनी होगी। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।